Good morning class fifth. बच्चों सब्जेक्ट है आपका English grammar, so please open your English grammar book. इसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं chapter number two, lesson number two, जो कि है हमारा Nouns. ठीक है, तो जैसा कि ये जो पोर्शन हमें दिया गया है इसको हम पहले लेसन पढ़ेंगे, उसके बाद हम इसको करेंगे, क्योंकि जब तक हम लेसन नहीं पढ़ेंगे, इनके बारे में जानेंगे नहीं, तब तक हम इसको कर नहीं पाएँगे। तो इसलिए पहले हम इसको समझ लेते हैं ये क्या है। Page number one zero ten आप ओपन करिए और जो भी आपको समझाया जाए उसे आप ध्यान से सुनिए। ठीक है, तो देखिए, we have read about the types of nouns in our previous classes. इससे पहले वाली क्लास जो आपकी थी, आपने उसमें नाउन के क्या पढ़े हैं, टाइप्स पढ़े हैं। Let us learn more about abstract and collective noun. तो इस चैप्टर में हम आज जो पढ़ने जा रहे हैं वो है abstract and collective noun. Abstract noun के पढ़े, बारे में पढ़ेंगे और कलेक्टिव नाउन के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो देख लीजिए abstract noun. We can see and touch a book, a flower and a person. हम देख सकते हैं कुछ चीज़ें, जैसे कि हम we can see and touch, देख भी सकते हैं और उसको टच भी कर सकते हैं। ठीक है, कुछ चीज़ें हम देख सकते हैं और टच भी कर सकते हैं। ठीक है ना, तो जैसे कि एक अ बुक, जैसे कि हम बुक को देख सकते हैं और टच भी कर सकते हैं। अ फ्लावर, फ्लावर को हम अपनी आँखों से भी देख सकते हैं और इवन टच भी कर सकते हैं। एंड अ पर्सन, कोई भी अगर पर्सन मतलब कोई भी इंसान अगर है तो हमारे सामने अगर कोई आके खड़ा हो जाए तो हम उसे देख भी सकते हैं और हम उसको टच भी कर सकते हैं। ठीक है, but we can not see और touch cleverness, comma anger and friendship. लेकिन ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं जिनको हम क्या नहीं कर सकते, छू नहीं सकते। ठीक है, तो किसे नहीं छू सकते हम? क्लेवरनेस। क्लेवरनेस मतलब किसी के अंदर कोई क्लेवर होता है, क्लेवरनेस मतलब होती है चालाकी। तो किसी की अगर किसी के अंदर अगर क्लेवरनेस है तो क्या हम उसे टच कर सकते हैं? हम उसे छू नहीं सकते हैं। ठीक है, एंगर, किसी के अंदर बहुत गुस्सा है, कोई बहुत गुस्सा होता है, गुस्से वाला है कोई, तो क्या हम उसके गुस्से को छू सकते हैं? नो, नेवर। फ्रेंडशिप, दो लोगों की दोस्ती है, दोस्ती है, सबको पता है कि ये बहुत अच्छे फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन हम क्या उनकी दोस्ती को छू सकते हैं? नहीं, हम उसको टच नहीं कर सकते हैं। They refer to qualities, feelings और आइडियाज़। लेकिन इनको क्या किया जा सकता है, इनको बांटा जा सकता है। इनको या तो फीलिंग में डिवाइड किया जा सकता है, फीलिंग किसी की भावनाओं में बांटा जा सकता है, क्वालिटीज़ किसी का कोई गुण है, गुण में रख सकते हैं उसको, और आइडिया किसी का आइडिया, आइडिया में भी उसको रखा जा सकता है। Hence There are they are called abstract noun. तो जिनको हम छू नहीं सकते, टच नहीं कर सकते, तो उनको क्या कहा जाता है? फीलिंग, आइडिया, क्वालिटी को कहा जाता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ठीक है, तो देखिए next para. In many cases these types of nouns are derived from the root word by addition of a suffix. In, uh, in many cases of these types of noun, इन्हीं, uh, नाउन के अगर हम, uh, अलग-अलग टाइप्स की बात करते हैं तो इनको किससे डिराइव किया गया है? डिराइव मतलब होता है लिया गया है। किससे लिया गया है इनको? एडिशन ऑफ अ सफिक्स, इनको सफिक्स भी कहा जाता है। For example, childhood is an abstract noun. Childhood, childhood, childhood मतलब बचपन, किसी का चाइल्डहुड, किसी का बचपन। Childhood is an abstract noun. Childhood क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, which is derived by adding the suffix, जिसको कि क्या किया गया है, किसके साथ जोड़ के बनाया गया है चाइल्डहुड को? हुड, हुड उसके पीछे लगा दिया गया तो वो बन गया childhood. To the root word child, root word तो चाइल्ड है, लेकिन जब हमने सफिक्स ऐड किया उसमें हुड तो वो बन गया चाइल्डहुड। ठीक है, आगे बढ़िए, ये देखिए, Nouns with the following suffixes are often abstract. तो देखिए किसको किसके साथ जोड़ के बनाया गया है। ये देखिए, ये टी आई ओ एन है, ये I S M है, I T Y, M E N T, N E S S, A N C E T Y, जैसे एस एच आई पी है तो फ्रेंडशिप, ठीक है, A B I L T Y, A C Y D O M A G E E N C E R Y, ठीक। Read the list of words and note the suffixes. अब आपको कुछ वर्ड्स दिए हैं जिनको कि क्या किया गया है, सफिक्स के साथ जोड़ के नया वर्ड बनाया गया है। तो दे-, देखिए टी आई ओ एन से बन गया dedication, T I O N से बन गया education, B R A V E R Y से बन गया ब्रेवरी, और आई ओ एन से बन गया इंफॉर्मेशन। इसी तरीके से देखिए I S M से क्या बन गया, पेट-, पेट्रियोटिज्म, एंटरटेनमेंट बन गया, एम ई एन टी से, एन ई एस एस से गॉड गुडनेस बन गया, ए जी ई से बन गया आपका करेज। तो आप ये वर्ड्स पढ़िए, इनके लास्ट में जो ए जी ई है तो बना है सफिक्स ये है, इनके लास्ट में जो जोड़े गए हैं, लास्ट में जो जुड़े हैं जैसे S H I P ship आपका सफिक्स जुड़ा है तो बन गया है फ्रेंडशिप। ठीक, तो आपने इन वर्ड्स को पढ़ना है। अब देखिए underline the abstract noun in the given list. अब आपने क्या करना है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन को आपने क्या करना है, अंडरलाइन करना है। ठीक है, तो देख लीजिए इसमें दिया गया आपको रेफ्रिजरेटर, जॉय, मैंगो, फ्रीडम। तो देखिए इसमें कौन कौन से हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एक है आपका जॉय, और एक है आज़ादी। आज़ादी को हम छू नहीं सकते हैं, सिर्फ महसूस कर सकते हैं। जॉय, खुशी, खुशी को भी हम टच नहीं कर सकते, केवल महसूस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं। तो इसमें हो गया आपका जॉय और एक हो गया आपका फ्रीडम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ट्रुथ, फोन, स्वीटनेस, इलनेस। तो ट्रुथ सच्चाई, सच, फोन नहीं, स्वीटनेस यस, इलनेस बीमारी, बीमारी को सिर्फ महसूस किया जा सकता है, टच नहीं किया जा सकता। तो ट्रुथ हो गया, स्वीटनेस हो गया और इलनेस हो गया। ओके, नेक्स्ट देखिए, फूल, मिल्क, स्मेल, गार्डन। ठीक, ये देखिए fool, F O L L, fool, fool को हम क्या नहीं कर सकते, फूल को टच नहीं किया जा सकता, केवल महसूस किया जा सकता है। तो एक आपका फूल हो गया और एक आपका स्मेल हो गया। स्मेल मतलब किसी चीज़ की स्मेल, खुशबू, ठीक। तो उसको भी क्या कर सकते हैं हम, केवल फील कर सकते हैं। एक है आपका फुलिशनेस, हीट, रोज, एब्सेंस। तो इसमें आपका हो गया फुलिशनेस। फुलिशनेस को हम टच नहीं कर सकते, केवल क्या कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें आगे बढ़ते हैं हम, कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन क्या होता है, देखिए, a crowd is a group of people. Crowd भीड़, भीड़ क्या है, एक लोगों का हिस्सा है, ग्रुप है लोगों का, लोगों का एक ग्रुप जो होता है वो क्या कहलाता है, क्राउड कहलाता है। An army is a group of soldiers. Army क्या है, army is a group of soldiers. जो आर्मी है वो किसका ग्रुप है, सोल्जर्स। मतलब जो आपके क्या होते हैं, आपके जो uh, फौजी हैं उनका हिस्सा जो होता है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है आर्मी, ठीक है। तो देखा आपने, a fleet is a group of ship. Ship का जो ग्रुप होता है वो कहलाता है fleet. A swarm is a group of ants. जो स्वाम आंट का जो ग्रुप होता है उसको कहते हैं स्वाम। वो बीज का ग्रुप भी स्वाम कहलाता है, बैट का ग्रुप भी स्वाम कहलाता है, ठीक है। Words like crowd, army, fleet and swarm are called collective noun. जैसे कि क्राउड है, आर्मी, फ्लीट और स्वाम क्या है, कलेक्टिव नाउन है, ठीक है। और इसमें देख लीजिए लिस्ट दी हुई है। Here is a list of some more collective nouns, जैसे कि आप ये देख रहे हैं। A pride of lions, a suite of furniture, a collection of stamps, a shoal of fish, a span of oxen, a gang of thieves, a range of mountains, a troop of monkeys, a litter of puppies, a set of tools, a gaggle of geese, a staff of teachers, a brood of chickens, a grove of trees. तो ये अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग वर्ड यूज़ किया जाता है जब वो ग्रुप में होते हैं। तो ये आप देख रहे हैं लॉयन फर्नीचर, लॉयन के ग्रुप को कहा जाता है प्राइड, फर्नीचर का ग्रुप कहलाता है स्यूट, ठीक है। तो अभी सिर्फ इसको इतना ही मैं आपको करवाऊंगी, इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन अभी आपका काम मैं जो आपको दे रही हूँ करने के लिए, आपने एक तो आपने यहाँ से लिखना है ये read the list of words and note the suffixes, और एक आपने लिखना है ये वाला पार्ट, ये आपका होमवर्क है एच डब्ल्यू, ठीक है। और एक ये भी आपका होमवर्क है, ओके। तो इसे आपने अपनी कॉपी में करना है अच्छी सी हैंड राइटिंग में, और साथ ही आपने इसको समझ के लिखना है ताकि आपको इसको समझ भी आए, ओके। तो इसे करिए अपनी कॉपी में अच्छी सी हैंड राइटिंग में।